ये एक्सरसाइज 8C का, 8C ही है, उसका ये फोर्थ क्वेश्चन है और फिफ्थ क्वेश्चन का कुछ पार्ट है, ठीक है। ये सब्ट्रैक्शन वाला क्वेश्चन है। सब्ट्रैक्शन का रूल क्या कहता है, जो एडिशन में था वही है, थोड़ा सा डिफरेंस है। एडिशन में जिस तरह से था कि Like terms can be added, उसी तरह सब्ट्रैक्शन में भी है कि जो Like terms है सिर्फ वही ऐड किए जा सकते हैं, we can't add unlike terms. Second चीज़, जिस एक्सप्रेशन को सब्ट्रैक्ट किया जाना है, जिसको माइनस करना है, जैसे फोर माइनस टू में टू माइनस हो रहा है, उसी तरह जिस, जिस एक्सप्रेशन को हमें माइनस करना है, हम लोग उसके सारे, उसके अंदर जितने भी Terms के जो साइन हैं प्लस या माइनस, उसको हम लोग रिवर्स करके लिखते हैं। इसके कहने का मतलब है, इसे फाइव एक्स है फ्रॉम टू एक्स, कहता है कि फाइव एक्स को माइनस करना है टू एक्स से। यहाँ पर बहुत बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं, याद रखना, इसको समझना बहुत जरूरी है। सब्ट्रैक्ट फाइव एक्स मतलब फाइव एक्स को माइनस करना है तो फाइव एक्स वाला फैक्टर बाद में रहेगा, टू एक्स जिस, जिससे माइनस करना होता है वो पहले रहता है और जिसको माइनस करना होता है वो बाद में लिखते हैं। So five x is to be subtracted and from, from which one, from two x. तो टू एक्स से माइनस फाइव, तो हम लोग क्या, ये हमारे पास क्या हो गया टू एक्स, ये टर्म माइनस this term. तो कहता है कि जिस टर्म को हम लोग माइनस में करना होता है ना, उसका जो साइन है उसको हम लोग चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर इसको सब्ट्रैक्ट करना है इससे, तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस तो लिखेंगे ही लिखेंगे, और इसका जो साइन है क्या था, प्लस फाइव एक्स है, तो ये माइनस फाइव एक्स मतलब माइनस फाइव एक्स हो गया। और इसके बाद हम लोग इसको ऐड कर देते हैं। फाइनली हम लोग आ गए एडिशन पे ही, अब इसको हम लोग ऐड कर देंगे। जैसे ऐड करते थे, क्या करते थे, यही ना, Like terms हैं तो इनके कोएफिशिएंट को ऐड करेंगे, टर्म जो होगा सो लाइक ही रहेगा। तो यह हमारे पास चला होता था two minus five into x, यही हो गया। कितना हो गया, ये हमारे पास आ गया two minus five minus three, minus three x. Fine, यही हो गया। कहीं छोटा तो नहीं हो रहा है ये, वो छोटा तो नहीं हो रहा है ना, नहीं ठीक है, थोड़ा सा कट रहा है तो हम इसको नीचे लिख देते हैं, ठीक है। ये एक्चुअली यहाँ से कट रहा है, इसको हटा दे तो ये हमारे पास आ गया माइनस थ्री एक्स, ठीक है। इसी तरह से सारे को हम लोग सॉल्व करें। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर है सब्ट्रैक्ट this from six, तो कहने का मतलब सिक्स एक्स वाई सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो जिसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं उसका साइन चेंज हो जाता है, ये माइनस एक्स वाई है तो ये प्लस एक्स वाई हो जाएगा। अब हमारे पास क्या आ गया, सिक्स, सिक्स कोएफिशिएंट को ऐड कर देना है, टर्म वही रहेगा, तो सिक्स प्लस वन, इसको ऐसे हम लोग लिखते हैं six plus one x y equals to seven x y, ठीक है। यही हमारे पास इसका आंसर आया। उसके बाद कहता है subtract three a from five b, five b में से थ्री ए को माइनस करना है, फाइव बी हमने लिखा और जिसको माइनस करना है उसका साइन चेंज करते हैं, तो ये प्लस थ्री ए है, ये माइनस थ्री ए हो जाएगा। अब पूछोगे कि इसके आगे क्या होगा, तो इसके आगे कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि दोनों Unlike terms हैं। क्वेश्चन हमने गलत तो नहीं लिख दिया है ना, क्वेश्चन थर्ड है, कहाँ गया, थर्ड नहीं ठीक है, three A from five B, ये सही है। तो Unlike terms को हम लोग ना ऐड कर सकते हैं ना सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, इंडिकेटिवली लिख सकते हैं, इंडिकेट कर सकते हैं। तो हमने इंडिकेट कर दिया है कि थ्री ए को फाइव ए से सब्ट्रैक्ट किया जा रहा है, यही कह रहा था, यही हमने लिख दिया। इसके आगे हम लोग फर्दर प्रोसीड अब इस क्वेश्चन में नहीं कर सकते हैं। यहाँ देखो फोर्थ वाला, ये कहता है subtract minus seven x from nine y, तो नाइन वाई तो पहले रहेगा ही, ये माइनस करना है तो साइन जिसको माइनस करना है उसका साइन चेंज हो जाता है, तो ये माइनस से प्लस हो जाएगा और ये सेवन एक्स हो जाएगा। ये भी ऐसे ही रहेगा, दोनों Unlike terms हैं, वाई है और एक्स है, लिटरल फैक्टर यहाँ वाई है यहाँ एक्स है, unlike terms can't be subtracted और कांट बी एडेड। आगे देखो इसको माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, तो ये पहले आ जाएगा माइनस सेवन एक्स स्क्वायर, इसका साइन चेंज होकर क्या हो जाएगा माइनस टेन एक्स स्क्वायर। हमारे पास क्या आ गया माइनस सेवन माइनस टेन, यही होता है ना एक्स स्क्वायर। जो कोएफिशिएंट है Like terms के उसी को हम लोग ऐड करते हैं, इकट्ठा लिख दिया, ये हमारे पास आ गया minus seven minus ten minus seventeen x square, ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। अब यहाँ देखो, यहाँ तो ये सारे हम लोग जो ऐड कर रहे थे ये सारे मोनो Monomial थे, यहाँ पर भी Binomial आ गया है। कोई बात नहीं, हम लोग इसको ऐसे ही ट्रीट करेंगे जैसे सबको कर रहे थे। इसको माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, तो ये हमारे पास पहले आएगा, तो ये हो गया b square minus a square, यही है ना। उसका कहता है कि बाद में जो एक्सप्रेशन है उसको जिसको हमको माइनस करना है उसके अंदर जितने भी प्लस माइनस है सबके साइन रिवर्स हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। तो ये प्लस ए स्क्वायर है तो ये माइनस ए स्क्वायर हो जाएगा, और ये माइनस बी स्क्वायर है तो ये प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, हमारे पास क्या हो गया, Like terms को अरेंज कर लो, तो यहाँ ये Like term है और ये Like term है, बी स्क्वायर बी स्क्वायर, क्या होगा दोनों का कोएफिशिएंट है इसका वन और इसका भी कोएफिशिएंट प्लस वन, ये हो जाएगा बी स्क्वायर। यहाँ देखो, यहाँ प्लस ही लिखेंगे हम लोग, काम हम लोग को प्लस का ही करना है। इसका ये दोनों Like terms हैं तो इसका कोएफिशिएंट है माइनस वन और इसका भी कोएफिशिएंट है minus one, term a square. अब हमारे पास क्या आ गया, one plus one two b square, यहाँ minus one minus one minus two minus two और यहाँ प्लस है तो माइनस टू ही रहेगा, तो माइनस टू ए स्क्वायर, यही इसका आंसर हो गया। ऐसे भी यदि माइनस करोगे तो देख लो b square minus a square, ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, तो ये माइनस माइनस सेम हो गया तो टू हो जाएगा, तो यहाँ भी माइनस टू ए स्क्वायर आ गया। ये माइनस है, सॉरी ये बी स्क्वायर प्लस है, यहाँ माइनस स्क्वायर तो चेंज हो जाएगा, तो ये दोनों प्लस प्लस हो गया तो प्लस टू बी स्क्वायर हो गया। ये आंसर ठीक है।
देखो फिफ्थ क्वेश्चन ये क्या कहता है कि सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस। इसमें हमने थोड़ा सा ज़्यादा जगह छोड़ा है क्योंकि ये तो सारा हम लोग हॉरिजॉन्टली सॉल्व कर रहे हैं, वर्टिकली भी माइनस होता है, कॉलम मेथड जिसको बोलते हैं, इसको हम लोग दोनों मेथड से सॉल्व करते हैं। कहता है कि सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, इसमें से इसको माइनस करना है, तो क्या हो जाएगा three A minus seven B plus four C. उसके बाद जिसको माइनस करना है सबका साइन चेंज करके हम लोग लिखते हैं, तो ये प्लस फाइव ए है तो ये माइनस फाइव ए हो गया, ये प्लस सेवन बी है तो ये भी माइनस सेवन बी हो गया, और ये माइनस टू सी है तो ये प्लस टू सी हो गया। अब क्या है कि Like terms को एक जगह लिखो, तुम लिख लेना, उसके बाद सारे के कोएफिशिएंट को हम लोग ऐड कर देते हैं। तो ये है ए वाले को देखते हैं तो इसका कोएफिशिएंट थ्री ये हो गया, फिर यहाँ है माइनस फाइव कोएफिशिएंट इसका, अब कुछ नहीं है इसके अलावा। अब बी ये हो गया ए प्लस बी वाले को देखो, इसका कोएफिशिएंट है माइनस सेवन, बी यहाँ भी है, इसका भी कोएफिशिएंट माइनस सेवन, दो ही हैं तो इसको बंद कर दो बी, फिर से प्लस सी का कोएफिशिएंट प्लस फोर और प्लस टू, ये हो गया सी। क्या आ गया हमारे पास three minus two, three minus five minus two A, यहाँ minus seven minus seven minus fourteen, ये प्लस है चेंज हो जाएगा तो माइनस फोर्टीन बी, और ये कितना हो गया four plus two six plus six C. ये हमने हॉरिजॉन्टली इसको ऐड कर दिया। कॉलम मेथड में कैसे ऐड करते हैं इसको देखो, इसमें से इसको घटाना है तो जिसमें से घटाना होता है उसको ऊपर लिखते हैं three A minus seven B plus four C, और जिस एक्सप्रेशन को घटाना है उसका जो जो टर्म है इसके अकॉर्डिंगली जो Like term है उसी के सामने लिखते हैं। तो अब तुम ध्यान दो, ए है बी है सी है, जिस टर्म में जिस सीक्वेंस में ये लिखा हुआ है उसी सीक्वेंस में जिसको माइनस करना है वो भी है। एक और क्वेश्चन अभी आगे आएगा जिसमें आगे पीछे है, उसको हम लोग कैसे अरेंज करेंगे वो भी बतलाएंगे। तो इसमें Like terms को हम लोग ऊपर नीचे लिखते हैं, तो इसका क्या होगा फाइव ए है, ये क्या है प्लस सेवन बी है, और ये है माइनस टू सी। क्या कहता है इसको माइनस करने के लिए, तो हमने कहा था और ये रूल भी है कि जिस टर्म जिस एक्सप्रेशन को माइनस करना होता है उसके सारे टर्म के साइन को चेंज कर देते हैं। ये प्लस फाइव ए है तो ये माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, और ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। अब इसको हमको ऐड कर देना है, जैसे कॉलम मेथड में ऐड करते थे ना, अब इसी तरह इसको ऐड कर देना है। ये हमारे पास क्या आ जाएगा three minus five minus two A. ध्यान देना अब जो पहले वाला साइन है उसको हम लोग नहीं काउंट करेंगे, जो बाद में हमने साइन चेंज किया उसी के अकॉर्डिंगली काम होगा। Minus seven minus seven minus fourteen, term वही रहेगा B, plus four plus two plus six C.
देखो वही आया ना, minus two a minus fourteen b plus six c. ये करने में बहुत ईजी होता है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है, लेकिन इसमें उतनी प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी करने की जितनी प्रैक्टिस इसमें होगी, इसलिए कोशिश करो। और ये अभी चूँकि हम लोग ऐसा लिख रहे हैं ना, अभी सीख रहे हैं, इसलिए ऐसा है। जब तुम आगे जाओगे ना तो ईजिली एक ही स्टेप में तुम करते चले जाओगे। इतना भी लिखने के, ये जबकि दो स्टेप मिस करने के बाद हमने लिखा है, फुल स्टेप हमने लिखा हुआ है सेकंड नंबर क्वेश्चन में, उसको देखोगे तो समझ में आएगा सेकंड में, लेकिन इसमें हम स्किप किया, फिर भी तुम सीधे यहाँ से यहाँ आ जाओगे। कब तुम ऐसा भी कर सकते हो, थ्री ए है, three a minus five a minus two a minus seven b, और ये माइनस हो जाएगा minus seven b minus seven b minus seven b minus fourteen b plus four c, और ये प्लस हो जाएगा, माइनस होना इसलिए, तो plus four c plus two c plus six c, simple है, लेकिन चूंकि लिखना है तो लिखना है। देखो थर्ड ये क्या कहता है, इसको भी हम लोग सीधे हॉरिजॉन्टली सॉल्व कर देते हैं। इसमें से इसको माइनस करना है, तो जिसमें से माइनस करना है उसको तो पहले ही हम लोग लिख लेंगे two a plus five b minus four c, और जिसको माइनस करना है उसके साइन, साइन चेंज करके हम लोग उसका लिख देंगे। ये प्लस ए है तो माइनस ए हो गया, ये प्लस माइनस टू बी है तो ये प्लस टू बी हो गया, और ये माइनस थ्री सी है तो ये प्लस थ्री सी हो गया। क्या करना है, Like terms को अब ऐड कर देना है। हम लोग ए वाले को देखते हैं तो माइनस टू ये हो गया, उसके बाद माइनस वन ख़त्म, ए बंद करो, प्लस बी वाले को देखो, इसका कोएफिशिएंट फाइव, फिर प्लस टू ये हो गया बी, फिर प्लस अब सी वाले को देखो, इसका कोएफिशिएंट माइनस फोर और लास्ट में है थ्री सी। क्या आ गया हमारे पास, minus two minus one minus three a, plus नहीं लिखते हैं क्योंकि कहीं, लेकिन ये प्लस नहीं आएगा तो लिख दो फाइव प्लस टू सेवन, तो ये प्लस सेवन बी, और यहाँ है minus four plus three minus one हो गया, माइनस वन सी मतलब माइनस सी, माइनस सी या माइनस और प्लस मल्टीप्लिकेशन माइनस होता है, तो ये माइनस सी, ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। थर्ड देखो, इसको भी हम लोग उसी तरह से सॉल्व करते हैं। इसमें से इसको माइनस करना है, seven x square minus two x y minus four y square, minus, इस सब का साइन चेंज हो गया तो ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, ये प्लस हो जाएगा थ्री एक्स वाई, और ये माइनस हो जाएगा minus y square. Like terms के कोएफिशिएंट को ऐड करो तो क्या हो जाएगा, ये है सेवन एक्स स्क्वायर, यहाँ है माइनस फाइव, माइनस फाइव, ये हो गया एक्स स्क्वायर। उसके बाद फिर से प्लस करो, एक्स वाई को देखते हैं तो ये है इसका कोएफिशिएंट माइनस एक्स वाई और यहाँ पे है प्लस थ्री, ये एक्स वाई, ठीक है। और लास्ट में हमारे पास क्या बच गया, वाई स्क्वायर वाला टर्म, तो यहाँ प्लस और ये हो गया माइनस फोर और यहाँ एक है माइनस वन वाई स्क्वायर। सीधा सा सॉल्व कर लिया हो गया seven minus five two x square, Minus two plus three plus one, plus one x y मतलब सीधा एक्स वाई, ये हो गया एक्स वाई। और यहाँ पर माइनस फोर माइनस वन मतलब माइनस फाइव वाई स्क्वायर, यही हमारे पास इसका आंसर आ गया। ये मार्कर थोड़ा डाउन हो रहा है, थोड़ा चेंज करते हैं इसको, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ हमने थोड़ा ज़्यादा जगह छोड़ दिया इसलिए क्योंकि इसको हम लोग थोड़ा कॉलम मेथड में, इसमें सीखने वाली चीज़ है। यदि तुम सीधे इस तरह से करना चाहोगे तो, तो हम बतला चुके हैं। कॉलम मेथड में एक सीखने वाली चीज़ है, कहता है सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, इसमें से इसको माइनस करना है। कैसे हम लोग लिखेंगे, four minus five x plus six x square minus eight x cube, ये हो गया। इसको हम लोग आपको नीचे लिखना है, लेकिन ध्यान दो यहाँ फोर है और यहाँ पहले सिक्स एक्स क्यूब्ड है, इसके नीचे हम लोग नहीं लिखेंगे। कॉलम मेथड में Like terms को हम लोग ऊपर नीचे लिखते हैं, कहीं भी हो हम लोग वहीं जाकर लिखेंगे। और ये जो भी टर्म है, ये भी जितने भी टर्म है, ये सारे के साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस कर रहे हैं इसीलिए। तो ये माइनस सिक्स एक्स क्यूब्ड हो जाएगा। एक्स क्यूब्ड वाला टर्म कहाँ है, यहाँ है, हम लोग इसके नीचे लिखेंगे माइनस सिक्स एक्स क्यूब्ड। ध्यान रखना जो बता रहे हैं सो इसी तरह से नहीं लिखेंगे, तभी तो कॉलम बनेगा ना, तभी तो प्लस माइनस करेंगे इसको। ये हो गया, नहीं सॉरी, अभी तो कॉलम मेथड में चल रहे हैं तो बिना साइन चेंज किए हुए लिखते हैं, साइन तो हम लोग बाद में चेंज करेंगे इसका। तो ये है प्लस सिक्स एक्स क्यूब हो गया। दूसरा है माइनस सेवन एक्स स्क्वायर, देखो एक्स स्क्वायर वाला टर्म यहाँ है तो हम लोग इसके नीचे इसको लिखेंगे माइनस सेवन एक्स स्क्वायर। याद रखना जिससे माइनस करना है पहले हम लोग उसको लिख लेते हैं और उसके अकॉर्डिंगली जिसको माइनस करना है उसका टर्म हम लोग आगे पीछे अरेंज करते हैं। ये हो गया। उसके बाद प्लस फाइव एक्स, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे प्लस फाइव एक्स और लास्ट में है माइनस थ्री, तो यहाँ आ गया माइनस थ्री। ठीक है, ये Constant term है। सारे Like terms को, इसके सारे Terms को इसके अकॉर्डिंगली Like terms बना के हमने अरेंज कर दिया है। अब इसको तुम इजीली क्या करना है, माइनस करना है। तो माइनस करना है तो सबसे पहले सबका साइन हम लोग चेंज कर देंगे। ये माइनस है तो प्लस हो गया, ये माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। अब तुम इसको देखो, फोर प्लस थ्री कितना हो गया, सेवन, फाइन। यहाँ minus five x minus five minus five minus ten, term वही रहेगा एक्स, एक plus six plus seven plus thirteen x square. यहाँ है माइनस एट माइनस सिक्स कितना हो गया, माइनस फोर्टीन एक्स क्यूब्ड। यही हमारा आंसर आ गया। तुम इस तरह से भी लिख सकते हो क्योंकि इस फॉर्मेट में भी यहाँ दिया हुआ है Constant term पहले, तुम इसको चाहो तो अरेंज भी कर सकते हो, क्योंकि पहले में यहाँ पे ही दिया हुआ इसलिए हम उसको अरेंज कर लेते हैं। इसका आंसर हो नहीं अरेंज करो इसलिए कि पहले अरेंज करने में ना माइनस ही पहले चला आएगा। ठीक है, तो माइनस से स्टार्ट करना जनरली यदि ऑप्शन है हमारे पास कि इसी फॉर्मेट में दे सकें तो इसी फॉर्मेट में दे दो। ये हमारे पास आंसर और यही आया भी है, तो इस तरह से ये सॉल्व हो गया। ये फिफ्थ क्वेश्चन का ये जो तीन पार्ट बच गया था, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ है, ये भी सब्ट्रैक्ट करने के लिए कह रहा है। इसमें कुछ को हम लोग ये जो रूल है वर्टिकली इसको सॉल्व कर लेते हैं, कुछ एक को हम लोग कॉलम मेथड से भी सॉल्व कर लेते हैं। प्रैक्टिस दोनों की होती रहनी चाहिए, ठीक है। यहाँ कहता है सब्ट्रैक्ट दिस, इस एक्सप्रेशन को इसमें से माइनस करना है। कैसे होगा? इसका मतलब है वाई क्यूब, जिससे माइनस करना है उसको पहले लिखेंगे, तो इसको पहले लिखेंगे y cube minus three x y square minus four x square y, और जिसको माइनस करना होता है हम लोग उसके सारे टर्म का साइन चेंज करके लिख देते हैं। तो ये हो जाएगा माइनस एक्स क्यूब्ड, यहाँ से ये हो जाएगा minus two x square y, और ये हो, भी हो जाएगा minus six x y square plus y cubed, ठीक है ना। देखो सबका साइन चेंज कर दिया, plus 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 minus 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 plus कर दिया। अब इसको हमको जो ऐड में करते थे वही ऐड करना है, Like terms के कोएफिशिएंट को ऐड करना है। हम एक स्टेप मिस कर रहे हैं, तुम क्या करना है कि जितने भी Like terms है ना सबको इकट्ठा लिख लेना है। जैसे यहाँ पर वाई थ्री तो प्लस वाई थ्री, फिर ये वाला टर्म को जैसा है जितना मिले, नहीं मिले तो कोई बात नहीं है, Like terms को तो इकट्ठा कर लेना, उसके बाद सबके कोएफिशिएंट को ऐड करना। यहाँ पर देखो एक वाई वाला वाई क्यूब वाला टर्म पकड़ते हैं तो ये है इसका कोएफिशिएंट वन, और कहीं वाई क्यूब यहाँ है तो इसका भी कोएफिशिएंट वन, वाई क्यूब हो गया। अब यहाँ देखो प्लस तो करेंगे ही, इसको देखते हैं एक्स वाई स्क्वायर, इसका coefficient minus three, x y square कहीं और है, एक्स एक्स वाई स्क्वायर चाहिए, एक्स स्क्वायर है, एक्स यहाँ है वाई एक्स वाई स्क्वायर, इसका भी कोएफिशिएंट माइनस सिक्स, ये हो गया एक्स वाई स्क्वायर। उसके बाद एक्स स्क्वायर वाई है प्लस एक्स स्क्वायर, इसका कोएफिशिएंट माइनस फोर, यहाँ पर वही चीज़ है, सेम टर्म है, Like term है, तो इसका कोएफिशिएंट माइनस टू, ये हो गया एक्स स्क्वायर वाई। टोटल कितने टर्म हो गए? दो, दो चार और दो छः, एक दो तीन चार पाँच, नहीं एक दो तीन चार पाँच छः सात टर्म हो रहा है। और यहाँ पर हमारे पास कितने टर्म आए हैं? दो ही टर्म आए कोई। अच्छा, यहाँ ये एक्स क्यूब्ड वाला छूट रहा है टर्म, एक्स क्यूब्ड वाला टर्म जो है सो ये यहाँ मिस हो रहा है, हम लोग इसको सबसे लास्ट में लिखेंगे। ये कहाँ आ रहा है? ये इसका है, तो माइनस करना है, ये ऐसे ही रह जाएगा माइनस एक्स क्यूब्ड, ठीक है ना। इसके लिए तो कुछ हमने किया नहीं है क्योंकि इसमें कहीं कुछ एक ही कोएफिशिएंट है, तो तुम इसको लिख सकते हो प्लस ब्रैकेट में minus one into x three. कहने का मतलब ये ऐसे लिखा जा सकता है प्लस, जैसे हमने सबको प्लस दिया है ना, तो यहाँ पर लिखा सकता है एक्स, ये एक्स क्यूब्ड, इस तरह से। ये भी वही चीज़ हो गया, minus one x cubed minus x cubed plus से करोगे तो माइनस एक्स क्यूब आ गया। अब इसको तुम सॉल्व कर सकते हो, ये हो गया two y cubed minus three minus six minus nine x y square, माइनस सिक्स हो जाएगा, minus two minus minus four minus two minus six, minus six x square y, और लास्ट में बच गया एक्स क्यूब, ठीक है ना। यही हमारे पास, यदि कहीं गलती नहीं है प्लस माइनस में तो आंसर ठीक है। चलो अब यहाँ देखो, इसको हम लोग क्या करते हैं, कॉलम मेथड से कर लेते हैं, थोड़ा सा सीखने को ही मिलेगा। इसको माइनस करना है इसमें से, तो जिसमें से माइनस करना है सबसे पहले उसको लिख लो। तो ये है nine x square y square minus six x y plus nine. Minus किसको करना है, इसको करना है। तो याद रखना कि ये जिस तरह लिखे हुए हैं उसी तरह से हम लोग यहाँ लिख सकते हैं, यही लिख सकते हैं क्योंकि सेम टर्म आ रहा है, जैसा भी टर्म Like terms इसी सीक्वेंस में आ रहा है जिस सीक्वेंस में ये यदि नहीं रहता तो हम लोग इसको आगे पीछे अरेंज करते हैं। ये कितना हो जाएगा, minus eleven x square y square plus seven x y minus six. अब क्या करना है हमको, इसको माइनस करना है। तो मैंने बतलाया था कि जिस टर्म को, जिस Algebraic expression को, जिस एक्सप्रेशन को माइनस करना होता है ना, उसके सारे टर्म के साइन को चेंज कर देते हैं। तो ये माइनस से प्लस हो जाएगा, ये प्लस से माइनस हो जाएगा, और ये जो है माइनस से प्लस हो गया। अब हम लोग इसको ऐड कर देंगे कॉलम वाइज। ये देखो ये सेम टर्म है सब, ऐड करेंगे तो ये पहले साइन था ना, अब उसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे, जो साइन हमने चेंज किया है वो काउंट होगा। तो ये nine plus eleven twenty, term वही रहेगा, कोएफिशिएंट वही रहेगा, x square y square, minus six minus seven, plus seven नहीं रहेगा, अब ये माइनस सेवन है, तो ये दोनों मिलकर हो जाएगा माइनस थर्टीन एक्स वाई, और यहाँ प्लस नाइन प्लस सिक्स, ये हो गया प्लस फिफ्टीन, ठीक है। ये हमारे पास आंसर आ गया। लास्ट देख लो, इसको भी किस तरह से करना चाहते हो, चलो उसी तरह से कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह से उस तरह से मैं बहुत किया, इस तरह से कर लेते हैं, ये थोड़ा आसान पड़ता है। और क्या है, माइन इसमें से, सॉरी इसमें से इसको माइनस करना है, तो ये हो जाएगा five a minus two b minus three c. Like term को हम लोग ऊपर नीचे लिखेंगे, इसका ये है प्लस बी प्लस, अच्छा देखो यहाँ सिक्स डी आ गया, सिक्स डी ही है ना, कहीं हमने गलत तो नहीं लिख लिया, सेवेंथ क्वेश्चन नहीं, सिक्स डी ही है। अच्छा हुआ हमने इसको कॉलम मेथड से सॉल्व करने की कोशिश की। अब देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, सिक्स डी है, हम लोग इसके सामने अब नहीं लिख सकते हैं क्योंकि कॉलम मेथड में हम लोग Like terms को सामने लिखते हैं। अब इसको हम लोग बाहर लिखेंगे जहाँ ऊपर में कोई टर्म नहीं है, ध्यान दो इस तरह से। हम्म फाइव ए वाले टर्म के सामने हमने माइनस टू ए को लिखा, बी वाले टर्म के सामने में हमने बी वाले टर्म को लिखा, और सिक्स डी तो इसमें डी वाला टर्म कहीं है ही नहीं, जिसका कोएफिशिएंट डी हो इसमें है ही नहीं, तो इसके नीचे हम लोग कुछ नहीं लिखेंगे। या जनरली इसके नीचे ना प्लस लगा कर जीरो लगा देते हैं, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम लगा दो। और इसके ऊपर भी कुछ नहीं है तो यहाँ भी प्लस लिख के इसमें तुम जीरो लगा दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है उससे। ये हमने इक्वल कर दिया। अब क्या है, इसको ऐड कर देना है, तो five minus two three, three a हो गया, minus two plus one, b का मतलब होता है वन इंटू बी, तो ये हो गया माइनस बी, ठीक है ना। ध्यान से समझना, उसी तरह से हो रहा है ये।
सॉरी हमने इसका साइन तो चेंज किया ही नहीं, ये तो सब गड़बड़ हो रहा है। इसका साइन जब माइनस करना है ना तो माइनस करने के पहले हम लोग उसका साइन चेंज करेंगे। अभी तो हम लोग जैसा था वह साइन लिख दिया, तो ये हो जाएगा प्लस, ये माइनस, ये भी माइनस और ये भी माइनस। अब देखो ये क्या होगा, plus five plus two plus seven, तो सेवन ए, यहाँ माइनस टू और माइनस वन बी है तो ये हो गया minus three b, minus three minus zero, minus zero को माइनस कर दो प्लस कर दो कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो ये माइनस थ्री सी ही रह जाएगा। और इसमें भी जीरो ही ऐड हो रहा है या प्लस हो रहा है, माइनस सिक्स प्लस जीरो कुछ नहीं है, माइनस सिक्स ही रहेगा, कोएफिशिएंट इसका वही रहेगा सिक्स डी, ठीक है ना। इस तरह से तुम इसको चाहो तो उस तरह से ये माइनस है और प्लस है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन कॉलम मेथड से हो या वर्टिकली हो, तुम जिस तरह से भी चाहो इजी समझो उस तरह से इसको तुम सॉल्व करो। प्रैक्टिस लेकिन दोनों की करो, एक ये जो आसान लगता है उसको कर रहे हो दूसरे को छोड़ दोगे ना तो मैथमेटिक्स बिना प्रैक्टिस के आदमी भूल जाता है, तुम भी भूल जाओगे उसको।